सुप्रभात बच्चों, आज हम पढ़ेंगे अनिश्चयवाचक सर्वनाम और संबंधवाचक सर्वनाम के बारे में। अनिश्चयवाचक सर्वनाम। अनिश्चय का शब्द होता है जिसके बारे में हमें पूर्ण जानकारी नहीं होती। तो इस प्रकार वे सर्वनाम शब्द जिनसे किसी निश्चित वस्तु, स्थान अथवा व्यक्ति का ज्ञान हमें नहीं होता है तो वे कहलाते हैं अनिश्चयवाचक सर्वनाम। इसे हम कुछ उदाहरणों के द्वारा समझेंगे। जैसे, अंदर कोई है क्या? अब इस वाक्य के अंतर्गत कोई शब्द आ रहा है तो कोई शब्द हमें किसी अनिश्चितता की ओर इशारा कर रहा है। इससे पता चल रहा है कि हमें उस व्यक्ति के बारे में जानकारी नहीं है। इसी प्रकार दूसरा उदाहरण आप देखिए, चाय में कुछ गिर गया है। अब इस वाक्य के अंतर्गत कुछ शब्द से हमें चाय में क्या गिरा है इसका ज्ञान नहीं हो रहा है। तो इस प्रकार कुछ शब्द भी अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। कोई, कुछ, ये शब्द अनिश्चयवाचक सर्वनाम को दर्शाते हैं। बच्चों, अब हम जानेंगे संबंधवाचक सर्वनाम के बारे में। वे सर्वनाम शब्द जो दो वाक्यों में प्रयुक्त संज्ञा अथवा सर्वनाम का संबंध बताते हैं, वे सर्व संबंधवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। संबंध का मतलब ही होता है दो वाक्यों के बीच में संबंध को दर्शाना। तो इस प्रकार कुछ उदाहरणों के द्वारा इसे हम समझेंगे। जो कुआँ खोदता है वह पानी भी पीता है। यहाँ पर दो वाक्य दिए गए हैं, लेकिन ये दो वाक्य दो सर्वनाम शब्दों के द्वारा आपस में जुड़े हुए हैं। जो और वह, जो और वह बोलेंगे तभी हमें दो वाक्यों के संबंध का पता चलेगा। इसी प्रकार जो दोषी होगा उसे दंड भी मिलेगा। यहाँ पर भी आप देखिए जो और उसे शब्द संबंध को दर्शा रहे हैं। इस प्रकार जहाँ पर भी दो दो सर्वनाम शब्द आते हैं और वो दोनों सर्वनाम शब्द आपस में संबंध को दर्शाते हैं तो वे कहलाते हैं संबंधवाचक सर्वनाम। जैसे जो और वह, जो और उस, उसे, जैसे और वैसे। धन्यवाद।